आज हम बहुत ही इजी और बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी लेके आए हैं। तो ये व्रत के लिए बहुत ही बेस्ट है। तो आपके, आप व्रत रखे हुए हैं तो एक बार ज़रूर से ये ट्राई कीजिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, वीडियो पूरा वॉच कीजिएगा, लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी अच्छा रेसिपी बनेगा। तो देखिए, एंजॉय कीजिए, बनाइए। अगर अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा और चैनल का सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे इस चैनल में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले लिए हैं ये दो मीडियम साइज़ का आलू। आप अगर बड़े साइज़ के ले रहे हैं तो एक ही में काम चल जाएगा। तो हमने थोड़ा मीडियम साइज़ का है तो दो आलू लिए, इसे छिलका हटाकर बढ़िया से धो लिए हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसी प्लेट में हम पानी ले लिए हैं और इसे ग्रेट करेंगे, क्योंकि बिना पानी को हम ग्रेट करेंगे तो ये काला पड़ने लगेगा। तो इसे पानी में ही हम ग्रेट करेंगे। अब क्या करेंगे, ये देखिए इस तरह से हम इसे ग्रेट कर लेंगे। बिल्कुल बारीक सा लच्छा हमें करना है, बिल्कुल मोटे वाला ज़्यादा नहीं, ना ही ज़्यादा बारीक, ये मीडियम वाला हम कर रहे हैं, मीडियम साइज़ का लच्छे हम निकाल रहे हैं। तो एक हम इस तरह से देखिए ग्रेट कर लिए हैं और इसी तरह से हम इसे भी ग्रेट कर लिए हैं। देखिए ग्रेट हो गया है दोनों आलू हमारा। तो अब क्या करेंगे, इसमें थोड़ा पानी और डालेंगे, इतना इतना डाल लेंगे जो कि हमारा लच्छे बढ़िया से पानी में डूब सके। तो देखिए थोड़ी सी पानी इसमें हम और डाल देंगे। तो देख सकते हैं इसमें पानी हमने डाल दिए हैं इसी तरह से। अब इसे हम रखेंगे साइड में। अब ये लिए हैं हम मूंगफली के दाने हैं, इसे हम रोस्ट करके इसे छिलका हम हटा लिए हैं। ये पहले का ही हम रोस्ट करके रखे हुए थे। इसे एक मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र करेंगे और इसमें डालेंगे हम, इसका फाइन पाउडर बनाना है। और इसमें हम डालेंगे कुछ चटपटा टेस्ट के लिए डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा, जिसे हम छिलका हटाकर रफली काट लिए हैं। चार से पाँच हरी मिर्च डालकर इसे बारीक सा हम पीस लेंगे। देखिए अब इसमें कुछ भी पता नहीं चल रहा है, ना ही अदरक ना ही हरी मिर्च का, साफ सा, सारे हमारा जो है ये बहुत ही बढ़िया से फाइन पाउडर बनकर हो गया है तैयार। इससे बहुत ही बढ़िया खुशबू और इससे टेस्ट भी बहुत ही लाजवाब आता है फ्रेंड्स। तो उसे रखेंगे साइड में। अब ये क्या करेंगे, तो ये देखिए sabudana है जो हम इसे रेसिपी बना रहे हैं। तो ये हमारा मीडियम साइज़ का था, ये ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटे का है। अब इसे हम क्या किए हैं, दो घंटा पहले हम इसे पानी में डालकर छोड़ दिए थे ताकि बढ़िया से थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। तो इसे हम स्ट्रेनर में रखकर पानी हम छान लिए हैं। अब क्या करेंगे, उसी मिक्सी के जार में हम इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे जिसमें हम मूंगफली के दाने पीसे हैं। अब क्या करेंगे, इसमें हम थोड़े से पानी, यानी कि ये कटोरी में हम थोड़ा एक कटोरी से कम पानी लिए हैं और उससे भी कम हम इसमें डाले हैं और पीसते वक्त हम ज़रूरत के हिसाब से डाल लेंगे। तो देखिए इसे पीसकर हम फाइन पेस्ट बनाकर तैयार कर लिए हैं।
देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया से ये पेस्ट बनकर हो गया है तैयार। तो इसका कंसिस्टेंसी ऐसे ही रखना है हमें। अब क्या करेंगे, जो हम बादाम को जो पीस कर रखे हुए थे उसी बाउल में हम इसे भी निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरह से हम इसी में हम निकाल लिए हैं। बहुत ही आसानी से ये पिस जाता है, फुला हुआ रहता है तो बहुत ही जल्दी और इजीली ये पीस जाता है। तो सारे डो को हमने इसमें निकाल लिए हैं। अब इसमें कुछ डाल जाएगा हल्का सा चटपटा के लिए मसाले। तो पहले हम डाल लेंगे जो आलू हमने ग्रेट करके रखे हुए थे, तो आलू के लच्छे को हम निचोड़ कर पानी नहीं डालना है, बस लच्छे को निचोड़ कर हम इस तरह से डाल लेंगे इसमें। अब इसमें थोड़ा सा मसाला, जैसे कि हम ये काली मिर्च का पाउडर डाले हैं, या अगर व्रत में खाते हैं तो डालिएगा या तो स्किप कर सकते हैं। भुनी हुई जीरा पाउडर डाल लिए हैं, जीरा पाउडर तो हर कोई खाता है। अब इसमें थोड़ी सी साबुत जीरा डाल लिए हैं। स्वाद के अनुसार नमक, जो कि हम व्रत में खाते हैं सेंधा नमक उसे बोलते हैं, वो भी डाल लिए हैं। अब इसमें डालेंगे हम ढेर सारा बा, बा, पहले डाल लेंगे दही। तो दही इसमें अगर आप चाहें तो पेस्ट बनाते वक्त भी डाल सकते हैं। तो दो चम्मच भर के हम दही डाल लिए हैं और ढेर सारे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो हरा धनिया ज़रूर से डालिएगा, अगर नहीं खाते हैं व्रत में तो कोई बात नहीं, कढ़ी पत्ता खाते हैं तो वो डाल लीजिएगा। तो चलिए सारे को हम कर लेंगे मिक्स। सॉरी फ्रेंड्स, हम भूल स्किप कर दिए हैं दिखाना। इसमें थोड़ी सा हम डाले हैं सिंघाड़े के आटे, तो वो भी ऐड कर लीजिएगा अगर हो तो। इससे क्या होता है, रेसिपी बनाने में चिपकता नहीं है, बहुत ईजिली ये पलट जाता है और अच्छा से बनता है, इसलिए हम थोड़ी सी ऐड किए बस दो चम्मच। अब इसे हम बढ़िया से मिक्स कर लिए हैं, देख सकते हैं मिक्स हो गया है, लेकिन बैटर बहुत सा गाढ़ा है। इसमें जो हमने सिंघाड़े के आटे डाले हैं दो चम्मच ना, इसलिए थोड़ा गाढ़ा है। तो इसमें थोड़ी थोड़ी पानी डालकर हमें इसे इसका सही कंसिस्टेंसी कर लेना है। तो ये देखिए ये बढ़िया से हमारा बैटर बनकर हो गया है तैयार। तो देख सकते हैं बिल्कुल ऐसे ही हमें रखना है। तो अब चलिए चलते हैं गैस की तरफ। तो हम इधर पैन चढ़ाए हुए हैं और पैन हमें बहुत ही बढ़िया से गर्म कर लेना है, इसे हम रेस्ट में नहीं रखेंगे। तो देखिए पैन हमारा बहुत ही बढ़िया से गर्म हो गया है। तो इसमें हम डालेंगे ऑयल और ऑयल को हम ग्रीस कर लेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, हो सके तो नॉन स्टिक ही इस्तेमाल कीजिएगा, नहीं तो परेशानी आता है। तो नॉन स्टिक में बहुत ही ईजीली ये पलट जाता है, तो इसलिए नॉन स्टिक का इस्तेमाल कीजिएगा। तो अब देखिए इस तरह से हम अपने हिसाब से मोटे पतले, अगर मोटे डाल रहे हैं तो थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा और लो फ्लेम पर हमें पकाना होगा। अगर पतले डाल रहे हैं तो तुरंत पक जाएगा।
अब देखिए इस तरह से हम सारे पैन में फैला लिए हैं। तो इस तरह से हम हल्का सा मोटे जैसे कि पिज़्ज़ा का शेप में हम इसे डाल लिए हैं। ऊपर से हल्का हल्का तेल इस तरह से हम डाल लिए हैं। अब इसे क्या करेंगे, इसे ढक कर हम 10 मिनट तक लो फ्लेम पर हमें पकाना है। बिल्कुल लो फ्लेम पर हमें पकाना है, ज़्यादा हाई फ्लेम पर नहीं करना है, वरना ये अंदर से जल जाएगा, ऊपर से पकेगा भी नहीं। तो ये देखिए कुक करते हुए हमें 10 मिनट हो गया है। तो आप देख सकते हैं ऊपर से बहुत ही अच्छा से ड्राई हो गया है। और जैसे कि हम लो फ्लेम पर बनाए हैं इसलिए हमारा देखिए इजीली ये हमारा ये घूम रहा है, पैन को हम हिला रहे हैं तो तो इसे आसानी से ऐसे पलट सकते हैं, या तो एक और पैन ले लीजिए या प्लेट लीजिए, उसमें पलट लीजिए। ये हमारा ऐसे ही इजीली बहुत ही अच्छा से पलट जाता है। तो देख सकते हैं इसे आसानी से हम पलट लिए, क्योंकि इसको हम लो फ्लेम पर बहुत टाइम लगाकर बन कुक किए हैं, इसलिए ये बहुत ही इजीली पलट गया है। अब इसी तरह से दोनों तरफ हमें बढ़िया से क्रिस्पी होने तक पका लेना है। अब देखिए देख सकते हैं बहुत ही अच्छा से हमारा ये कुक हो गया है। अब बहुत ही इजीली ये घूम रहा है। फ्रेंड्स एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही इजी नाश्ता है और बहुत ही tasty है। देखिए बनकर हो गया है तैयार। तो चलिए सब करते हैं। तो देखिए एक प्लेट में हमने निकाल लिए हैं और दही यानी कि दही के रायते के साथ सर्व कीजिए, गर्मा गर्म एंजॉय कीजिए, बहुत ही tasty लगता है फ्रेंड्स। तो ट्राई तो बनता है, अगर व्रत है तो भी, ना है तो भी एक बार ट्राई करके देखिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही मस्त लगता है। तो बनाइएगा ज़रूर और बनाइए, अपना राय हमें साझा कीजिएगा। और आज का रेसिपी कैसा लगा फ्रेंड्स, अगर थोड़ा भी अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और एक लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा फ्रेंड्स। हमें बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में, आपका एक लाइक और सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत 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 मायने रखता है। तो फ्रेंड्स कर तो कर दीजिएगा ज़रूर। तो आप देख सकते हैं कितना मस्त हमारा ये रेसिपी बनकर हो गया है तैयार। तो आप भी बनाइएगा, व्रत है तो भी, ना है तो भी, अगर आप एक बार बना लेंगे तो हर रोज़ बिना व्रत को भी ये बनाकर ज़रूर से खाइएगा, इतना ये tasty लगता है फ्रेंड्स। अगर व्रत है तो दही के रायते लीजिए या खीरे के रायते, मखाने के रायते, जो भी रायता आपको पसंद है लीजिए, या तो ऐसे में भी ये बहुत ही अच्छा लगता है, तो ऐसे भी इसे ले सकते हैं बनाकर, अपने हिसाब से मसाले इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। व्रत है तो नहीं तो ऐसे खा सकते हैं। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take.